Hello everyone, true IAS and PCS में दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग नितिन सिंघानिया की Indian Economy की बुक से एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है स्टार्ट करने जा रहे हैं। हालांकि इसका बेस हम लोग सीबी सचदेवा की बुक जो है ट्वेल्थ क्लास की मैक्रो इकोनॉमिक्स उससे बिल्ड कर चुके हैं, लेकिन फिर भी ये चैप्टर आपको उस बुक के कंपैरिजन में ज़्यादा एक ब्रॉड एनालिसिस देगा। और ऐसा नहीं है कि जिसने सीबी सचदेवा के लेक्चर अटेंड नहीं करे हैं तो वो इस चैप्टर को नहीं समझ सकता। चैप्टर मैं पहले आपको दिखा देता हूँ। चैप्टर है हमारा Money and Banking. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक बात बताना चाहूँगा, UPSC के जितने भी एग्जाम्स होते हैं ना, या किसी भी स्टेट पीएससी के जो भी एग्जाम्स हों, लाइक एमपीपीएससी हो गया या कोई भी आप एग्जाम दे रहे हो, APFC, EPFO, Lok Sabha protocol, Rajya Sabha protocol, SSC, इन सारे एग्जाम्स के अंदर ना अगर पूरी की पूरी लोग इकोनॉमिक्स पढ़ के जाते हैं, मैं उनसे ये कहता हूँ कि सबसे पहले अगर कोई Money and Banking को कवर कर लेना तो इट इज़ जस्ट लाइक कि पॉलिटी से किसी ने पार्लियामेंट का चैप्टर जो है वो कंठस्थ कर लिया है। जैसा कि आपको पता है पार्लियामेंट से क्वेश्चन आते ही आते हैं पॉलिटी में। ऐसे ही अगर इकोनॉमी को डिफाइन करना है ना किसी भी एग्जाम के सिलेबस को कि इकोनॉमी पूछी जाएगी, उसमें इकोनॉमिक्स पूछी जाएगी, Indian Economy पूछी जाएगी, तो आपको Money and Banking कर लेना चाहिए। बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव लेवल से हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। और अगर आपको ज़ीरो नॉलेज भी है Money and Banking की, तब भी आपकी बहुत अच्छे से हेल्प हो जाएगी अलॉन्ग विद सीबी सचदेवा के लेक्चर जो कि आपको देखने हैं। तो चलो अब, अब हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, Money and Banking. ठीक है, यानी कि ये जो चैप्टर है ऑटोमेटिकली दो पार्ट में डिवाइडेड होगा। पहले हम जानेंगे पैसे के अस्तित्व के बारे में, ये पैसा क्या होता है, क्या सच में पैसा वैसे ही है जैसा कि अब हम जैसा कि शुरू से हम सोचते हैं, हमें सिखाया गया है, या फिर कोई ऐसी चीज़ भी हो सकती है कि मान लो ये मैं हूँ और ये अंकिता है, हम आपस में किसी चीज़ की ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, बीच में हम किसी भी प्रकार की अथॉरिटी को अगर शामिल ना करें, और वो अथॉरिटी कौन सी है, बैंक, तो क्या वो हमारे लिए मनी की कोई फॉर्म होगी? इस चैप्टर को हम इस चैप्टर में हम ये वाली चीज़ देखेंगे। एंड दूसरा एस्पेक्ट जो इस चैप्टर में डिवाइडेड है वो है बैंकिंग। आप सब कुछ जान जाओगे बैंकिंग के बारे में। बैंक दुनिया की सबसे बोरिंग जगह अगर कोई होती है तो होती है वो बैंक। पृथ्वी पे सबसे ज़्यादा, मतलब वाहियात से वाहियात बंदी आपको इतना नहीं पकाएगी जितना एक बैंक पका सकता है आपको। ठीक है, तो दो एस्पेक्ट में ये चैप्टर डिवाइडेड है, एक मनी एक बैंकिंग। और प्रैक्टिकली बैंकिंग आपको पकाता है, लेकिन यहाँ पर आपको बैंकिंग जो थ्योरेटिकल एंगल से मैं आपको पढ़ाऊंगा वो आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा एंड आपकी एग्जाम में डेफिनेटली हेल्प होगी। कोई भी क्वेश्चन, कोई भी question I can vouch for it, कोई भी क्वेश्चन अलॉन्ग विद बस आपको थोड़ा सा पी टी थ्री सिक्सटी फाइव की इकोनॉमी से जो भी लेटेस्ट अपडेट हुई होंगी and economic survey plus budget, इसको अगर आप कंठस्थ कर लो Money and Banking के साथ, तो आपके हंड्रेड क्वेश्चंस अगर Money and Banking के हैं तो उसमें से आपकी हंड्रेड परसेंटेज ही बनेगी, एक भी क्वेश्चन उसके बाहर नहीं आने वाला। That's my personal guarantee. चलो सबसे पहले जानते हैं कि पैसा क्या होता है, मनी क्या होता है। देखो वैसे तो सी बी सचदेवा की बुक में और यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन एक बार के लिए मैं ना आपको कुछ एक इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ। क्या मैं ऐसा बोल दूँ कि मनी के अंदर एक सबसे बड़ी चीज़ ये होती है एक्सेप्टेबिलिटी। एक मिनट के लिए अपने दिमाग से गांधी के पचास रुपए के, सौ के, दो सौ के, पाँच सौ के, दो हज़ार के नोट निकाल दो। मनी क्या कोई ऐसी चीज़ होती है जो कि एक्सेप्टेबिलिटी के ऊपर वर्क करती है? चलो उसको प्रूव करते हैं एक बार के लिए कि अगर मैं गांधी के नोटों को ना लेकर या सिक्कों को ना लेकर कंसिडर कर रहा हूँ मैं किसी चीज़ को मनी, तो क्या वो मनी होगा? देखते हैं। मान लो कि मैं अपनी बंदी के साथ खाना खाने गया फाइव स्टार होटल या कुछ भी करके, और उसका बर्थडे था या फिर हमारी रिलेशनशिप एनिवर्सरी थी, और मैं उसको लेकर गया बहुत अच्छी जगह पर। अब क्या हो रहा है उस टाइम पर, खाना वाना खा लिया, हम लोग उठने लगे और मैंने अपना क्रेडिट कार्ड दिया। अब वो कह रहा है कि स्वाइप नहीं हो रहा है, इसमें कोई दिक्कत हो रही है। मैं कहा ठीक है, कैश मेरे पास था नहीं, तो मैंने कहा आप कोई यूपीआई स्कैन दे दो या फ़ोन पे नंबर बता दो, मैं उससे पेमेंट कर देता हूँ। तो उसने वो दिया। अब वो कह रहा है कि बैंकिंग सर्वर इज़ डाउन, आपकी फ़ोन पे पेमेंट हो नहीं सकती है। जिन लोगों से मैं पेमेंट करवा सकता हूँ वो फ़ोन उठा नहीं रहे हैं। अब क्या बंदी के साथ जाकर किचन में उनके बर्तन थोड़ी ना मांजूंगा मैं, डीएसपी हूँ भाई, कुछ तो इज्जत होगी। अब होगा क्या इस केस में, जैसा कि आप लोगों ने पिक्चरों में देखा होगा, अगर कोई दो लोग खाना खाने गए हैं और अब शर्मिंदगी वाला माहौल छा गया मेरी आंखों के सामने कि ये क्या भाई, एक पेमेंट ही नहीं हो रही, ये भी ये सोचेगी कि भिखमंगा सा है, क्या है क्या नहीं है। अब मुझे डर है कि मेरा रिलेशनशिप टूट ना जाए और इतनी कियारा आडवाणी जैसी हॉट सी सुंदर सी बंदी मेरे हाथों से निकल ना जाए, जो कि मेरी गर्लफ्रेंड है। तो क्या करा जाए भाई? अगर मैं उसको ये बोलूँ कि भैया मैं आपको पेमेंट कर दूंगा, तब तक आप, जैसे पिक्चरों में आपने देखा होगा, तब तक के लिए आप मेरी घड़ी रख लो, एंड मेरी घड़ी एक कंपनी है, काफ़ी फेमस होती है, मैं आपको नाम बता देता हूँ, चलो आपके लिए रोलेक्स बता देता हूँ मैं, रोलेक्स या फिर यूलेसे नार्डिन की वॉच मैंने उसको दे दी। एक कंपनी होती है यूलेसे नार्डिन, रोलेक्स तो आप सभी ने सुना होगा, और मैंने पहन रखी थी, मैंने उसको दे दी। अब मैंने उससे कहा कि मैं आपके पास आऊँगा, शाम तक आऊँगा, कल तक आऊँगा, पैसे मैं आपको दे दूँगा, आप मेरी घड़ी वापस कर देना। क्या वो एक्सेप्ट कर लेगा इस ऑफर को, जाने देगा मुझे और मेरी बंदी को आराम से इतना करके? हम्म बताओ। चलो और इस पे और, और सीधा कर देते हैं इस एग्जाम्पल को। मेरे पास एक रिंग थी गोल्ड की या सिल्वर की, सोने या चांदी की अंगूठी थी, इसको ले लेगा क्या? जब तक मैं उसको प्रॉमिस कर दूं कि हाँ मैं पैसा वैसा दे दूंगा फिर आप वापस कर देना उसको, बताओ। मुझे जाना तो है ही ना, क्योंकि वहाँ से अब वो करके, और वो भी फिर ऐसा भी नहीं है, अब खाने का बिल ही बना है सात आठ हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, वो ऐसा थोड़ी ना वो करने जाने देगा या जो भी करने देगा। बताओ, पॉसिबिलिटी है ये? बिल्कुल है। यानी कि मनी का पूरा गेम ना एक्सेप्टेबिलिटी के ऊपर होता है। अब आप कहोगे ये चैप्टर में आप ये कहानियाँ क्यों पेल रहे हो अपनी और अपनी बंदों की बंदियों की, और सुबह सुबह उठते साथ ही सुबह क्लास रख ली और आप फाइव स्टार होटल अपनी बंदी और अपना डिनर अपना लंच गिनवा रहे हो। इसका आंसर अभी आपको इस चैप्टर में आगे चलकर मिल जाएगा कि बात जब एक्सेप्टेबिलिटी की ही आती है तो क्या दुनिया में कोई ऐसी नई करेंसीज या नए form of system of money आ गए हैं क्या कि जो एक्सेप्टेबिलिटी के ऊपर वर्क करें, और अगर मैं किसी को एक चीज़ दे रहा हूँ और वो मान रहा है कि हाँ जी दीपांक तुम्हारे हाथों से हमें ये मनी ही मिला है एंड इसके बदले में तुम हमसे गुड या सर्विस ले लो, तो जब उसको कोई दिक्कत नहीं है तो साला बीच में आने वाला बैंक कौन होता है जो मुझे ये बताएगा कि मेरे इशू करे हुए करेंसी नोट्स को ही मनी मानो। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? समझ में आ रहा है? लेकिन देश में चलो ये वाला सिनेरियो तो हो गया, जर्नली देश में क्या चलता है ये तो हो गई एक स्टोरी या फिर एक फ्यूचर ओरिएंटेड चीज़ के सारे लोग एक चीज़ को जो एक्सेप्ट करने लग जाएं वो एक मनी है या कुछ भी है। जैसा कि एक एग्जांपल और मैं आपको देता हूँ, मान लो कि जैसे किसी के घर पर रेड पड़ी रेड पड़ी और जो आईआरएस ऑफिसर्स हैं, इंडियन रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर्स हैं, वो उसके घर पे आए और सारे के सारे उसके जो संपत्ति है उसमें वो कैलकुलेट ये भी कर रहे हैं कि आपका कुल मिलाकर जितना हमारे पास रकम वसूलनी चाहिए थी इतनी नहीं वसूली गई है जो भी करके, तो आपको अपनी गाड़ी या जितने आपने घर की लेडीज से बोल, बोलेंगे वो ऑफिसर्स कि आपने जितने गहने पहन रखे हैं कुछ भी पहन रखे हैं आपको यहीं छोड़ने पड़ेंगे जब तक इवैल्यूएशन प्रोसेस हमारा कंप्लीट नहीं हो जाता कि क्या हम आपसे उतना पैसा रिकवर कर पाए हैं या जितना हमें आपसे रिकवर करना था उतना ये कुल मिलाकर आपकी संपत्ति गहने गाड़ियों को या किसी भी चीज़ को मिलाकर हो रही है, तब तक आपको सब कुछ सारा सामान इस घर के अंदर ही छोड़कर जाना पड़ेगा, इन घर पे सील लग जाएगा। ठीक है, तो यानी कि आपके पास कैश नहीं है सब कुछ देने के लिए, लेकिन वो आपकी गाड़ी को भी और ज्वेलरीज को भी, इन सबको वो कैश मान रहे हैं, उनकी कुछ ना कुछ वर्थ को इंक्लूड कर रहे हैं जितना अमाउंट आपको देना था या फिर आपसे वसूला जाएगा। ठीक है, लेकिन अब हम एक मुद्दे की बात करते हैं। अब हम थोड़ा सा ना प्रैक्टिकल दुनिया में आ जाते हैं। जैसा कि हम डेली लाइफ में, रोज़मर्रा के जीवन में हम लोग समझते हैं कि पैसा क्या होता है। देखो, ये तो हो गए कुछ rarest of the rare circumstances, लेकिन जनरली पैसे का रूप वही होता है डेली लाइफ में जिसको ना सब लोग यूज कर रहे हो। कुल मिलाकर हम ऐसा कहते हैं कि वो हमारी इकोनॉमी के अंदर रोटेट हो रहा हो, और वो एक ऐसी चीज़ है जिसको हम, चाहे वो सिक्कों की फॉर्म में हो, नोट की फॉर्म में हो, हम उसको एवरीडे लाइफ के अंदर देखते ही देखते हैं। सवाल ये उठता है कि अगर मैं या आप मेरे को पचास रुपए का नोट दे रहे हो, दो सौ रुपए का नोट दे रहे हो, दो हजार रुपए का नोट दे रहे हो, मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछना चाहता हूं कि मैं इसे या आप इसे एक्सेप्ट क्यों करोगे? आप एक्सेप्ट क्यों करोगे इसे? हाँ, वो अलग बात है कि आप ये बोल सकते हो, या मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि आपको मेरी अगर दो लाख रुपए की पेमेंट करनी है तो आपसे बोलूँगा नहीं, पचास पचास के नोट मत दो, दो सौ के मत दो, देख लो अगर है तो ऑनलाइन करवा दो ट्रांसफ़र, या फिर चेक दे दो, या जो मर्जी दे दो, इतने सारे पैसे के बंडल मत दो, ये किसी काम के नहीं है, ट्रांसफ़र करवाते करवाते मुझे काफ़ी दिन लग जाएंगे इसको कन्वर्ट करवाते करवाते। वो एक रिक्वेस्ट होगी मेरी, वो भी हम आगे चल के देखेंगे। क्या मैं आपसे मना कर सकता हूँ, क्या मैं आपसे इस बात के ऊपर झगड़ा कर सकता हूँ? आप तो अड़ गए इस बात पे कि नहीं दीपांक तुम्हारी दो लाख की पेमेंट है, हम तो तुम्हें पचास पचास के नोट में ही देंगे, तो क्या मैं इतनी सी बात पे आपके थप्पड़ लगा सकता हूँ जोर की गाल पे, या फिर मुझे एक्सेप्ट करनी पड़ेगी अगर आप अपनी इज्जत पर आ गए तो? ये हम देखेंगे, don't worry, अभी हम देखेंगे इन सारे पहलुओं को, लेकिन मैं आपको बस एक क्यूरियोसिटी की तरफ ले जा रहा हूँ। मुझे सबसे पहले इस चीज़ का आंसर चाहिए आप लोगों से। ये जो पचास के नोट है, दो सौ के, दो हज़ार के, पाँच सौ के, मतलब इकोनॉमी के अंदर जो भी घूम रहे हैं, या फिर दस दस रुपये वाले सिक्के हैं, आ, आजकल आप लोगों ने देखा होगा, I think आपके हाथ लगे होंगे, बीस रुपये के सिक्के भी आ गए, ठीक है, इतने ज़्यादा सर्कुलेट नहीं हो रहे हैं लेकिन फिर भी आ गए अगर आपके हाथ लगा हो कभी हाल फिलहाल में। तो मान लो कि आपको किसी की दो सौ रुपये की पेमेंट करनी है और आप उसको ये दस सिक्के जो है, दस सिक्के जो है वो ये दे रहे हो। मुझे ये जानना है ये सिक्के हैं या जितने भी नोट हैं जो कि देखे दिखाए हैं गांधी के फेस की जो सीरीज़ है, ये एक्सेप्ट किस बेसिस पर हो जाता है? ये फालतू टर्म मेरे सामने यूज़ मत करना, ये ऑथोराइज या लीगल टेंडर, मुझे नहीं पता अभी, इतनी कॉम्प्लिकेटेड टर्म्स नहीं, ये बाद में जानेंगे। हाँ ऑथराइज तो है, लेकिन और एक बढ़कर बोलो किसी को और आराम से अगर आपको समझाना हो तो।
अंकिता, अंक, हाँ हाँ जी, और फर्दर एक और टर्म यूज कर दो अगर गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज है तो, ऑथराइज है तो। सिंपल सा इसके ऊपर कानून बना हुआ है, कानूनी रूप से इसको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। मिल गया सारी बातों का आंसर, है ना? कानून बना है, कानूनी रूप से एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अंकिता, शाइनी, सब लोग एक बात का ध्यान रखा करो, जब भी आपसे कोई भी कुछ पूछा करे, ये हैबिट मैं इसलिए बिल्ड कर रहा हूँ, इंटरव्यू में ना यार उनको पता है किस बात का ज्ञान पेल रहे हो उनके सामने। प्रिलिम्स निकाल कर आते हो, मेंस निकाल कर आते हो, लिखने वाला पेपर निकाल चुके हो, ज्ञानी नहीं होते तो रूम में नहीं बैठे होते वहां पर। ईजी टर्म्स के अंदर उनको समझाओ ताकि उनको ये एक्सप्रेशन मिल जाए कि जब ये डिस्ट्रिक्ट में या बिल्कुल ग्राउंड लेवल पे जब ये बंदा या बंदी काम करने जाएंगे तो जनता से रूबरू होकर उनको आराम से ये चीज़ समझा पाएंगे। अब दस रुपए का सिक्का, एक नौटंकी चली थी प्रदन्या अभी, और यूपी में भी चली थी, अर्पित आपको पता होगा कि दस रुपए का सिक्का एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे बड़े बड़े सारे लोग, है ना, हम ये नहीं लेंगे वो नहीं लेंगे, है ना। एमपी में सिक्के ही नहीं लेता कोई अभी भी, ये जो टू रुपीज वाले सिक्के या वन रुपीज वाले सिक्के ना लेता ही नहीं है कोई, वहां पर रिजेक्ट कर देते हैं कि हमें नहीं लेना, आप दस रुपए का नोट दे दो, नोट दे दो, अगर आप सिक्के दो भी ना तो कहते कोई बात नहीं बाद में दे जाना, ये नहीं सिक्के हमारे किसी काम के नहीं है, वो चलते ही नहीं है वहां पर। और मैं गर्मी की छुट्टियों में गया था, दादी के पास से ले आया था बहुत सारे भर भर के, कन्वर्ट करवा लिए थे मैंने उसको, छब्बीस सौ पचास रुपये समथिंग कुछ बने थे वो। अब लेकिन हम ये भी जानेंगे कि ऐसा कुछ है क्या कि कोई राज्य के लोग जो इसको रिजेक्ट कर दे रहे हैं या फिर लोगों को अपने अधिकार ही नहीं पता कि आप इसको रिजेक्ट नहीं कर सकते, एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, वो देखेंगे हम, वो बात की कहानी है। लेकिन सबसे पहले एक कानून है इसके ऊपर कि ये जो चीज़ है सरकार ने इसको ऑथराइज करा है कानून की मदद से कि ये चीज़ सर्कुलेट होगी एज फॉर्म ऑफ मनी। अब अगर सरकार ने कानूनी रूप से इसको सर्कुलेट करने के लिए बोला हुआ है तो अब देखो, अब आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। कानून जो है अगर आप उसको फॉलो करने से मना कर दो तो क्या मिलता है आपको, क्या मिलता है आपको? पनिशमेंट, पेनल्टी, डंडा मिलेगा तेल वाला, ठीक है। और अगर ये सरकार ने ऑथराइज करा है कि जो मनी है वो सर्कुलेट होगा, हमने ऑथराइज करा है इसको, कानूनी रूप से सर्कुलेट होगा, और अगर इसको कोई फॉलो करने से, एक्सेप्ट करने से मना कर दे तो क्या ये कानून का उल्लंघन माना जाएगा? तो क्या उस पर्सन को पनिशमेंट का या किसी न किसी चीज का सामना कर, करना पड़ सकता है कानूनी दायरे में?
बिल्कुल। तो क्या आपको एक चीज का आंसर मिल गया हरनीत? जिस जिस चीज को सरकार ने कह दिया है कि इतने वैल्यू की पेपर नोट्स और कॉइन सर्कुलेट अगर इकोनॉमी के अंदर होंगे, और जो मैंने अभी आपको ये यूपी और दिल्ली की कहानी बताई या एमपी की कहानी बताई कि लोग इसको मना कर रहे हैं एक्सेप्ट करने से कि हम नहीं करेंगे या कुछ कोई भी नहीं करेंगे, क्या हम इन लोगों की कंप्लेन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। और क्या ये कानूनों का, कानून का उल्लंघन कर रहे हैं क्या? बिल्कुल। अब वो हम देखेंगे कि किस हद तक पर्सन रिजेक्ट कर सकता है। कि अब एक बात बताओ ना, <clears throat> ये भी तो चीज सुनने में बहुत अटपटी सी लगती है प्रधन्या, या सारे लोग के दो करोड़ की पेमेंट करनी है किसी को, हैं, और अब वो एक एक रुपए के कह रहा है कि सिक्के दूंगा मैं, ये कौन सी बात हुई यार? फिर बहुत ज्यादा झंझट वाला काम नहीं हो जाएगा? मैं आ, इसके लिए आपको एक चीज बता देता हूं। यूट्यूब पे हरनीत कुछ कुछ ऐसी प्रैंक वीडियोस देखी है आपने कि एक गरीब आया वो सिक्के लेकर और वो लेकर और आईफोन लेकर चल, आईफोन लेने चला आया। एक प्रैंक वीडियोस ऐसी बड़ी सारी है, पाकिस्तान की भी इंडिया की भी ऐसी प्रैंक वीडियोस किसी ने देखी हो? वो शोरूम का जो मालिक है वो मना कर देता कि भाई साहब ये क्या कर रहे हैं, मतलब इतने सारे सिक्के के हम क्या करेंगे। हाँ प्रधन्या ने देखी है। <laughs> प्रधन्या यस, इंस्टाग्राम पे जो रील बनाती है उसमें तो सब कुछ ही देखा होगा। तुम भी ये क्रिएट कर सकते हो ऐसा कंटेंट, तुम भी करना प्रधन्या जनकपुरी के सारे शोरूम्स में। <laughs> ठीक है, जोक्स अपार्ट। लेकिन मनी जो है वो कोई भी ऐसी चीज़ होती है जिसको कानूनी प्रक्रिया से ये बोल दिया गया हो it will it will work as a medium of exchange. Medium of exchange मतलब क्या? अगर मुझे किसी से कोई गुड लेना है, गुड लेना है इन द सेंस कि बाजार में गया हूँ मैं, बिस्किट का पैकेट लेकर आया, चिप्स लेकर आया, कुछ भी लेकर आया, ठीक है, मैं उसको बेसिकली कैश दूंगा, जो भी पैसा जो होगा जो कि एक्सेप्ट होगा देश के अंदर, जो भी घूम रहा होगा, मैं उसको वो चीज़ दूंगा और वहाँ से बदले में आ, मुझे गुड मिल जाएगा। Similarly service, service in the sense के आ, आप कोई ओला या ऊबर की कैब बुक करवा रहे हो, आप बस सर्विस ले रहे हो, आप बाल कटवाने जा रहे हो, सैलून सर्विस ले रहे हो, आप में से कोई बंदियां हैं वैक्सीन करवा रही हैं, कुछ भी है, ये सारी सर्विसेज हैं। तो आप उनको अगर बदले में इन सर्विस जो आपको पर्सन सर्विस दे रहा है उनके बदले में अगर आप उनको एक ऐसी चीज़ दे रहे हो जो कि सरकार ने बोल रखा है कि yes it will work as a form of money, it has a backing by law, तो वो it will work as a medium of exchange. पैसा जो है वो आपके गुड्स एंड सर्विसेज की लेन देन में मदद करेगा, ठीक है। अब ऐसे दो तरह के पैसे होते हैं जर्नली, जर्नली इसके मैं जर्नली वर्ड यूज कर रहा हूँ, मतलब इसके फॉर्म और बदल सकते हैं, ठीक है, लेकिन जर्नली देश में दो तरीके का पैसा होता है हमारे, एक होते हैं पेपर नोट्स कागज वाले और एक होते हैं कॉइन्स मेटल्स वाले, ठीक है।
नोट्स और जो कॉइन्स हैं इनके लिए एक टर्म होती है, जैसा कि शाइनी ने बोला था कि it has the authority of the government, और मैंने इस चीज़ को और इलेबोरेट करके ये बोला कि लॉ की बैकिंग है इसके पीछे, कानूनी रूप से आप मना नहीं कर सकते, कानूनी रूप से देश में जो सर्कुलेट हो रहा है बिल्कुल ठीक है ये। तो इसको हम लोग बोलते हैं जब भी किसी चीज़ के पीछे कानूनी बैकिंग हो ना, तो वो है फियाट मनी। जब भी सरकार या जब तक सरकार के ऑर्डर पर या अथॉरिटी, अथॉरिटी पर कोई भी चीज सर्कुलेट हो रही है जिसको मनी का नाम दिया जा रहा है, तो वो फियाट मनी होती है। मैं रिपीट कर देता हूं इस चीज को, जब तक सरकार के ऑर्डर या अथॉरिटी पर कोई भी चीज सर्कुलेट हो रही है और सरकार ने कह रखा है कि हमारी बैकिंग है, यस हमने इसको अलाउ कर रखा है कि इसको तुम मनी बोलोगे, इसको तुम पैसा बोलोगे, इसको तुम लक्ष्मी बोलोगे, इसको तुम गांधी बोलोगे, और ये देश में जो सर्कुलेट हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज की लेन देन के लिए, ठीक है, तो वो चीज है मनी। कहने को इसका मतलब ये भी है कि सरकार कल को अगर ये बोल दे कि एक किसी टॉफी को बोलते सरकार के मनी की फॉर्म में वर्क करेगी, तो क्या सच में करने लगेगी क्या? क्यों भाई करने लगेगी यार, अगर उसने अथॉरिटी और उसकी कमांड है तो वो फियाट मनी की तरह वर्क करेगी ना। नो, किस बात का नो बोल रहे हो? अगर सरकार को खींचने थे हरनी तो सरकार ने 500 और 1000 के पुराने वाली सीरीज बंद नहीं कर दी, बताना जरा। अब आप इसको किसी को दो या आपके घर में अगर वो एक अमाउंट से ज्यादा मिल गया ना, आपको जेल हो जाएगी। अब आप कहोगे इतने सालों की तो नौटंकी है, मैं उसी को देख देख के तो बड़ी हुई हूँ, जब उसको बाजार में लेकर जाती थी दुकानदार तो बहुत खुश होते थे, अब जब मैं किसी को वो ऑफर कर रही हूँ तो लोग कंप्लेन कर रहे हैं, पुलिस को फोन कर रहे हैं। क्यों? वो इसलिए कर रहे हैं, वो एक टाइम पर कानूनी रूप से फ्लो कर रही थी इकोनॉमी के अंदर, लेकिन अब सरकार ने जो उसके ऊपर आशीर्वाद का हाथ, हाथ रखा हुआ था वो खींच लिया। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि ये सरकार डिसाइड करेगी कोई भी चीज फियाट मनी की तरह क्या वर्क कर रही है? बताओ प्रदन्या, सब लोग समझ में आया फियाट मनी का कंसेप्ट? कुछ भी बोल सकती ना सरकार, इसका मतलब किसी लकड़ी के टुकड़े को, किसी दरवाजे को, कुछ भी, मतलब ऊट पटांग जो आपके मन में आ रहा है, लेकिन अगर सरकार ने बोल दिया है कि इसकी अथॉरिटी है, it will circulate as form of money, तो it will work as money. सरकार को इस, सरकार कल को इसका मतलब ये भी कर सकती है ना, क्या फियाट ऑर्डर से ये भी तो कह सकती है ना कि सारे के सारे नोट्स और कॉइन्स बंद करे जाते हैं और अब हर एक ट्रांजैक्शन या फॉर्म ऑफ मनी से डिजिटल मनी ही होगा, प्लास्टिक मनी ही होगा in the form of ATM cards या digital money in the form of PhonePe, UPI IDs या जो भी हैं, गूगल पे, पेटीएम। बताओ एग्री? ठीक है। अब देखो, एक इकोनॉमिस्ट है, अगर आपको मनी की डेफिनेशन लिखनी है तो आप इसके कंधे पे रख के बंदूक चला सकते हो, लेकिन हमने जो सीवी सचदेवा के अंदर पढ़ी है, anything with generally accepted as a payment, वो वही है। तो ये डेफिनेशन एक्चुअली इसने दी थी। आप कोई भी अपनी डेफिनेशन मनी की बना सकते हो, ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो money can be defined as anything that is generally accepted as a medium of exchange. ठीक है, जर्नली, जर्नली इसलिए क्योंकि सदाबहार नहीं होगा। सरकार ने अगर अपना हाथ जो रख रखा है आशीर्वाद की फॉर्म में उस मनी के ऊपर, लीगल बैकिंग जो उसको दे रखी है, कानूनी रूप से जो उसको सपोर्ट दे रखा है, कानूनी रूप से जो उसको परमिशन दे रखी है सब, सर्कुलेट होने की इकोनॉमी के अंदर, अगर सरकार ने, सरकार के मूड स्विंग्स हो गए और मन पलट गया सरकार का, तो सरकार क्या करेगी? भाई और बहनों, आज से पाँच सौ और हज़ार की सीरीज बंद होती है, है ना, अनाउंस हो जाएगा टीवी पर आके। It is generally accepted as a medium of exchange. Medium of exchange मैंने आपको बता दिया, अगर आपको कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज की प्राप्ति करनी है, बदले में उसकी पेमेंट करने के लिए आप इसको यूज कर सकते हो। And at the same time it's it acts as a measure, एक कीवर्ड, दूसरा keyword store of value. Measure कैसे? हाँ, मेजर कैसे? मेजर इस तरीके से कि अगर आपको किसी भी चीज को, किसी भी चीज को अगर ये बताना है कि उसकी कीमत कितनी है, ये है कितने का, इसकी प्राइस क्या है, इसका प्राइस टैग क्या है, तो वो चीज मनी ही कर सकता है आपके लिए। क्योंकि जहां पर बात आ गई प्राइस की, वहां पर बात आ गई मनी की। मेजर एक पर्टिकुलर चीज उसी के अंदर वो चीज हो सकती है। एक छोटा सा एग्जांपल जैसे मैं आपको बताऊं कि money, how it works as the measure of value. अब मुझे एक बात बताओ, एक बस है, एक बस है और एक फरारी है, स्पेस किसके अंदर ज्यादा है? बस के अंदर, बट ऑब्वियस ही बात है। लेकिन उतने में कम से कम 30 से 40 50 बसें आ जाएंगी जितने में एक फरारी आ रही है। मान लो 10 बस 15 बस तो मान ही लो, चलो ठीक है, जितने में एक फरारी आ रही है। दो लोग से ज़्यादा उसमें बैठ नहीं सकते, एक तो खुद जो गाड़ी चलाएगा और बगल में उसकी माशूका बैठेगी, और सामान रखने की भी कोई बहुत ज़्यादा जगह नहीं है। लेकिन फिर भी आप ये कहो कि जिसमें स्पेस ज़्यादा है उसकी कीमत ज़्यादा होनी चाहिए ना। फरारी वाले अपनी गाड़ी 1 करोड़, 2 करोड़, 3 करोड़, 7 करोड़ क्यों बेच रहे हो, जबकि बस जो है वो करोड़ों में नहीं जा रही उसकी वैल्यू। ये चीज़ कैसे मेजर करें हम लोग? वो चीज़ हम मेजर करेंगे साइज देखकर नहीं, स्पेस देखकर नहीं, उसका आकार देखकर नहीं, लोग कितने भर सकते हैं उसके अंदर ये देखकर नहीं, एक कंपनी ने प्राइस टैग उसके ऊपर रख रखा है एंड हम उसको मेजर कर रहे हैं थ्रू मनी। मनी यहाँ पर इसका मतलब एक तरीके से एक स्केल की तरह काम करता है, किस चीज की कितनी कीमत होगी इकोनॉमी के अंदर। एंड अगेन ये चीज ना प्रोड्यूसर पे भी डिपेंड करती है। फरारी वाले चाहे तो नैनो की तरह नैनो के रेट पर बेच दें फरारी को, लेकिन उन्होंने बेसिकली अपना एक प्राइस टैग लगा रखा है एंड अगर उनकी डिमांड है, लोग उसको खरीद रहे हैं तो खरीद रहे हैं, वो चल रहा है और वो दिन प्रतिदिन महंगी होती चली जा रही है, सस्ती तो नहीं हो रही है। दूसरा, store of value. Store of value का मतलब क्या है शनि, क्या मतलब होता है स्टोर ऑफ वैल्यू का? मनी क्या, हाँ, मनी एक एसेट की तरह है जिसको आप ना बेसिकली आप इसको स्टोर कर सकते हो, आप इसको सेव कर सकते हो, आप इसको बचा सकते हो। अगर सारी चीजों की अहमियत अगर बढ़ गई इन टर्म्स ऑफ मनी या किसी चीज की एसेट की, तो आपके पास जो एसेट है, अब काफी लोग कंफ्यूजन में होंगे कि सर ये एसेट क्या होता है, जरा इसको रिवील करो। कोई भी चीज़, अगर आपके पास कोई ज्वेलरी है, कोई प्रॉपर्टी है, कोई गाड़ी है, कोई ज्वेलरी है, कुछ भी है आपके पास, सोना चांदी का कुछ भी, या प्रॉपर्टी, गाड़ी खड़ी हुई है, कुछ भी है, वो आपका एसेट है, ठीक है। मनी जो है it is a best asset because you can store it, उस वैल्यू को आप स्टोर करके रख सकते हो। एंड अगेन इसके लिए जो माध्यम होता है स्टोर करने का वो होते हैं जर्नल फॉर्म में, वो होते हैं देश में बैंक, ठीक है। एंड आप अपने पास भी रख सकते हो, तिजोरी वगैरह में ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। लेकिन राइटर यहाँ पर एक चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज कर रहा था और वो है कि मनी जो है वो फियाट मनी है। देश में जो अगर सरकार की अथॉरिटी से जो घूम रहा है, तो फियाट मनी को एक बारी और थोड़ा सा गहराई में जाकर समझते हैं। फियाट मनी को हम लोग डिफाइन कर सकते हैं एज गवर्नमेंट इशूड करेंसी। ये करेंसी गवर्नमेंट ने इशू करी होती है। और अब एक लाइन है इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनना, एक ही बार में समझ में आ जाएगी। गवर्नमेंट ने इसको इशू करा होता है। ये जो कोई भी देश में फिजिकल कमोडिटी होती है लाइक सोना या चांदी, उसकी बैकिंग पर निर्भर नहीं करता मनी का अस्तित्व। कहने का मतलब क्या है, मैं आपको आगे चलकर एक चीज पढ़ाऊंगा। आरबीआई ना, आरबीआई के पास पावर होती है नोट प्रिंट करने की, ये आप सब जानते हो, ठीक है। आरबीआई लेकिन ऐसा नहीं होता कि अंधाधुंध कभी भी आज मन हो रहा है मेरा, आज मेरा मूड खराब है, चलिए अब दो दो हज़ार के नोट मुझे छापने हैं। आरबीआई का गवर्नर आया, उसने 200 के नोट के बटन पे प्रेस कर दिया, 2000 के नोट वाली मशीन पे प्रेस कर दिया और ऐसे ही नोट छपते चले जा रहे हैं। नहीं, आरबीआई को जब भी कोई भी प्रिंटिंग करनी होती है ना, तो उसको ना बैकिंग देखनी होती है। अभी बताता हूँ बैकिंग, दो मिनट में अभी समझ में आ जाएगा कि उसको जो प्रिंट करना होता है वो उसको बिल्कुल बैलेंस कर कर चलना होता है, सी सौ की तरह। पार्क में जैसे सी सौ होता है ना, बिल्कुल उसको एक इक्वालिटी पे बैलेंस करके चलना होता है गोल्ड और सिल्वर की बैकिंग। अभी के लिए आप इतना समझ लो, यानी कि एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सोना चांदी अगर देश की तिजोरी से कम हो जाए, उसके बाद आरबीआई नोट प्रिंट करना स्टार्ट करता है कि उसकी ताकि भरपाई हो सके, उतना बैलेंस रहे। यानी कि एक एग्जांपल के लिए समझ लो, इसको दिल से मत लगाना इस एग्जांपल को, ना ही इसके कोई नोट बना लेना। 200 किलो सोना चांदी हमारे देश में मान लो फॉर एग्जांपल, तो 200 किलो सोना चांदी का जितना रेट होगा उतने वो नोट जो है, कितने भी उसकी वैल्यू हो सकती है, 1 ट्रिलियन, 1 करोड़, 10 करोड़, जो भी है, उतने नोट या उतने वैल्यू के नोट आरबीआई प्रिंट करके रखेगा। यानी कि आरबीआई के पास जो नोट की प्रिंटिंग पावर है ना, वो गोल्ड और सिल्वर की बैकिंग पे डिटरमाइन करती है। आरबीआई अंधाधुंध पैसा नहीं कर सकता, सर्कुलेट नहीं कर सकता, इशू नहीं कर सकता। पहली बात है इशू की तो अथॉरिटी होती नहीं, उसके बाद प्रिंट की अथॉरिटी होती है, वो नहीं कर सकता ऐसा। लेकिन सरकार जब भी जो है किसी करेंसी को इशू कर रही है और वो ये बोल रही है it will work as a fiat money, it will circulate, ठीक है, एज फॉर्म ऑफ मनी, तो सरकार को किसी प्रकार की बैकिंग नहीं चाहिए होती है कि देश की तिजोरी में सरकार के पास इतना सोना या चांदी हो तभी हम किसी चीज को अलाउ करेंगे करेंसी सर्कुलेशन के लिए, तभी हम डिनोमिनेशंस लेकर आएंगे 50 के नोट की, 100 के नोट की, 500 के, 200 के, 2000 के। ऐसा नहीं होता। सरकार is free to issue anything which it considers right as form of money, वो है फियाट मनी। अब क्या होता है कि इंपॉर्टेंट बात सुनना, जो मनी होता है ना, ये जो फियाट मनी होता है, it does not have any intrinsic value. अब ये लाइन थोड़ी सी ना आपको असमंजस में डाल सकती है, कंफ्यूजन में डाल सकती है। इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब ये है, अगर 2000 रुपए का नोट है मेरे, मेरे सामने, तो हरनीत मुझे ये बताओ ये 2000 रुपए का नोट किस धातु से बना है, इसकी पहचान क्या है, दूर से अगर मैं इसको टच करूं तो क्या फील होगा, किस चीज से बना ये? पेपर। सिमिलरली अगर मैं एक 10 रुपए का या 20 रुपए का सिक्का पकड़ूं, वो किस चीज से बना है? मेटल। अब यहां पर ये जो लिखा हुआ है द फियाट मनी या फिर money does not have any intrinsic value, ये लाइन कंप्लीट नहीं है। यहां पर इंट्रिंसिक वैल्यू ऐसा नहीं होता कि बिल्कुल ही नहीं है, भाई होती है इंट्रिंसिक वैल्यू, ये पेपर की कुछ ना कुछ तो कीमत होगी, एक पैसा होगा, 0.1 पैसा होगा, कुछ तो कीमत होगी। इस मेटल की क्या कोई कीमत नहीं होगी? बिल्कुल होगी। लेकिन राइटर आपको यहाँ ये समझाना चाह रहा है, उससे टोन थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई राइटर से, वो आपको ये बताना चाह रहा है, ध्यान से सुनना मेरी बात बिल्कुल कानों के पट खोलकर, कि एज कंपेयर टू पेपर जितनी एक लागत आई, जितनी एक कॉस्ट आई पेपर को यूज करने के लिए, दो हजार रुपए का नोट बनाने के लिए, उसके कंपैरिजन में इसकी जो फेस वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है। उसकी जो फेस वैल्यू है वो बहुत ज्यादा है। पेपर कितने का होगा एक्सपेक्टेड? चलो आप ज्यादा से ज्यादा कॉस्टली से कॉस्टली पेपर अगर कह लो, मान लेते हैं एक बार के लिए एग्जांपल के लिए मान लेते हैं दस रुपए का, पांच रुपए का पेपर यूज होगा, यूज हुआ होगा एक अच्छी क्वालिटी का दो हजार रुपए का नोट बनाने के लिए। मान लो हम पूरा बिल्कुल एग्जैजरेटेड अमाउंट पे चले गए, बताओ दस रुपए, पचास रुपए, सौ का हुआ होगा ना यूज है। अगर हम इस सौ रुपए की लागत को निकाल दें कि दो हजार रुपए की जो प्रिंटेड वैल्यू है, तब भी कितने रुपए बच रहे हैं हमें? उन्नीस सौ। ये चीज सबको समझ में आई? ये चीज सबको समझ में आई? एक बार कंफर्म कर दो वरना फिर से बताऊं, जल्दी बोलो। ये देखो यार, देखो इंट्रिंसिक वैल्यू वो चीज होती है, देखो दो होती है, एक होती है फेस वैल्यू जिसको एक्सट्रिंसिक वैल्यू बोलते हैं, एक होती है इंट्रिंसिक वैल्यू, वो बनी किस चीज से है, वो बनी किस चीज से, ये बना है पेपर से। अब मुझे क्या बताओ, इस पे लिखा हुआ है दो हजार रुपए, पेपर दो हजार रुपए का यूज हो गया क्या? दो हजार रुपए का पेपर यूज हो गया एक नोट को बनाने के लिए? क्या कह रहे हो हरनीत, हो गया है? नहीं ना, बिल्कुल नहीं ना। तो यहां पर वो ये कह रहा है कि money does not have any intrinsic value, वो बेसिकली आपको ये, ये नहीं कहना चाहिए था इसको, it does not have any, ऐसा नहीं होता, गलत है ये। कुछ उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू होती है पेपर के लिए, पेपर को यूज करने के लिए कुछ तो लागत आई होगी ना आरबीआई के ऊपर, कुछ तो पैसा लगा ही होगा। सिक्के अगर मिंट हो रहे हैं तो उस मेटल के लिए कुछ तो लागत आई होगी, लेकिन अगर उसकी फेस वैल्यू दो हजार रुपए की या दो सौ रुपए की, तो पेपर इतना यूज नहीं हुआ ना, तो as compare to face value intrinsic value कम हो गई ना। बताओ, ये चीज समझाना चाह रहा हूं बस मैं। समझ में आई प्रधन्य, आपको समझ में आई? इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब जिस चीज से कॉइन्स और पेपर जो करेंसीज हैं वो बने हैं, और फेस वैल्यू जो उनके ऊपर छपा हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। For example, value of currency notes and coins, it is not based on the production cost. ये प्रोडक्शन कॉस्ट के ऊपर बेस्ड थोड़ी ना है। मतलब आपको राइटर ये कह रहा है, इस चीज से आप एग्री करोगे, आप अतिथि ध्यान से सुनना, अगर कोई नोट दो हजार रुपए का है, अगर कोई नोट सौ रुपए का है, कोई सिक्का दो रुपए का है, कोई सिक्का दस रुपए का है, बीस का है, पांच का है, ये इस पे दो हजार, सौ, पांच, बीस, पांच सौ, दो सौ, पचास, राइटर कह रहा है ये इसलिए नहीं लिखे जाते हैं कि इसकी प्रोडक्शन कॉस्ट इतनी आई है। नहीं, प्रोडक्शन कॉस्ट इतनी नहीं आई है, प्रोडक्शन कॉस्ट बहुत कम आई है।
इसकी फेस वैल्यू जो है वो डिटरमाइन करी गई है सरकार के द्वारा, बिकॉज सरकार is the issuing authority here. और वो जो गारंटी है कि इतने बड़ा पेपर 2000 रुपए की वैल्यू को लेकर घूमेगा, सरकार ने इस चीज को ऑथराइज करा है। किसे ऑथराइज करा है? To the bearer of that currency और कॉइन, यानी कि हमें, कि अगर हमारे पास वो 2000 का नोट या 20 रुपए का सिक्का है तो हम उससे 2000 रुपए तक का सामान या 20 रुपए तक का कोई भी सामान या सर्विस ले सकते हैं। तो यानी कि हम कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि जो भी करेंसी नोट्स और कॉइन्स जो होते हैं वो फियाट मनी होते हैं, अगर गवर्नमेंट की बैकिंग है उसके ऊपर तो। और ये, ये जो लाइन है ना कि all currency notes and coins are fiat money, ये एक एक्सेप्टेबिलिटी के फॉर्म में यहाँ पर आपको बताई जा रही है, लीगल फॉर्म में बताई जा रही है। एक्सेप्टेबिलिटी को भी गोली मारो, लीगल फॉर्म में। लीगल फॉर्म में इन द सेंस क्या, ऐसा नहीं है जैसे फर्जी अभी एक सीरीज आई है शाहिद कपूर की, ऐसा नहीं है कि आप घर पे बैठ के किसी मशीन में जाकर नोट वोट बना लो, कॉइन्स बना लो और फिर आप उसको सर्कुलेट करने लगो कि हाँ भाई ये भी एक फियाट मनी है। नहीं, आपने इशू नहीं करा उसको, आप उसको घर पे बना रहे हो और आपके पास अथॉरिटी नहीं है, आप धांधलेबाजी कर रहे हो, फ्रॉड कर रहे हो, आप चार सौ बीस ही कर रहे हो, ठीक है। अब एक टर्म का हम लोग इस्तेमाल करते हैं जो कि आपको बहुत कम जगह पर मिलेगा, जो हमने ऊपर अभी एक्सप्लेनेशन ली ना, उसी एक्सप्लेनेशन से ये टर्म डिराइव होगी। क्या है ये टर्म, देखते हैं इस चीज को। Seigniorage, seigniorage, I am telling you, आने वाले एग्जाम्स जितने भी हैं ये, इसके अंदर कहीं ना कहीं ये वाली जो टर्म है ये आपको देखने को मिल सकती है। सिविल सर्विस में भी पेंडिंग है क्योंकि ये टर्म नहीं पूछी गई, और मनी and banking से बहुत कुछ सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन बहुत सारी चीजें पेंडिंग भी हैं। सिग्नोरेज क्या होता है, जो कि अभी हमने ऊपर एक्सप्लेनेशन दी थी ना, वही है। अब आपको आराम से समझ में आ जाएगा। जो एक्सप्लेनेशन मैंने दी थी उसी को सिग्नोरेज बोलते हैं अंग्रेजी में, ठीक है। सबसे पहले एक एग्जाम्पल के तौर पे पकड़ो, किसी भी चीज की एक फेस वैल्यू है, 2000 के नोट की एक फेस वैल्यू है, क्या है, 2000 रुपए की नोट की फेस वैल्यू 2000 है, क्योंकि उस पर लिखा हुआ है 2000, तो वो 2000 हो गई, ठीक है। लेकिन क्या अब फिर से मुझे बताओ हरनीत, प्रोडक्शन कॉस्ट इतनी आई है क्या? 2000 रुपए के जिस पेपर के ऊपर हमने 2000 रुपए लिखा है, तो क्या वो पेपर की कीमत 2000 रुपए ही है क्या? इसलिए 2000 रुपए लिखा हुआ है क्या उसके ऊपर? नहीं, क्यों? अगर ऐसा होता तो फिर 500 रुपए का भी पेपर कम तो है नहीं, 200 का भी फिर कम तो है नहीं, वो भी उसके आसपास की क्वालिटी का ही होता है। साइज में 2000 हल्का सा बड़ा हो गया तो क्या 1500 रुपए बढ़ा दोगे? मतलब 500 का नोट भी उसके आसपास का है, ठीक है, 100 का नोट भी उसके आसपास का है, वो बस थोड़ा सा पेपर बड़ा हो गया, उसके रंग बदल गए, पीछे कोई एक फोटो डाल दी, तो क्या उसके 1500 रुपए बढ़ जाएंगे? या फिर 100 रुपए के नोट से कंपैरिजन करें तो क्या 1900 रुपए बढ़ जाएंगे? ऐसा नहीं है। एक्चुअल प्रोडक्शन कॉस्ट जो आरबीआई को आती है करेंसी नोट को बनाने के लिए, वो तीन रुपए पचास पैसे आती है।
ठीक है, अब आप क्या करो, जो फेस वैल्यू है उसमें से एक्चुअल प्रोडक्शन कॉस्ट को माइनस कर दो। तो face value minus actual production cost जो होती है वो सिग्नोरेज होती है। और ये जो सिग्नोरेज है ना, अगर आपसे कल को कोई पूछे ये कैसा क्वेश्चन आएगा, सिग्नोरेज ऐसा नहीं आएगा कि किसमें से क्या माइनस होता है क्या होता है, ये बचकान सवाल ऐसे नहीं होते। सवालों की भी एक स्टैंडर्ड टोन होती है पूछने की, ये कैसे पता लगती है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से। ठीक है, जो सिग्नोरेज होता है ना, अगर आपसे कल को कोई पूछे भाई आरबीआई का प्रॉफिट क्या होता है देश में, आरबीआई के पास कैसा पैसा आता है, आरबीआई का प्रॉफिट क्या होता है, आरबीआई का प्रॉफिट सिग्नोरेज होता है। ठीक है, देखो जो सिग्नोरेज आरबीआई ने अर्न करा, कैसे अर्न करा? Face value minus production cost through printing currency notes. अब यहां पर मुझे क्या बताओ, थ्रू प्रिंटिंग करेंसी नोट्स लिखा हुआ है या कॉइन क्यों नहीं लिखा हुआ है? क्योंकि आरबीआई के पास अथॉरिटी ही नहीं होती है कॉइन को क्या करने की, मिंट करने की। वो अथॉरिटी किसके पास है? गवर्नमेंट के पास। गवर्नमेंट में से भी किसके पास है, कौन सी मिनिस्ट्री के पास? Finance ministry. अब मैं आप लोगों को एक चीज आगे बढ़ने से पहले एक चीज बता देता हूं, यहीं पर अगर बात चल रही है, देखो देश में जितने भी पेपर नोट्स हैं, पेपर नोट्स हैं, ध्यान से सुनना मेरी बात। अब कौन कौन से पेपर नोट होते हैं एक बार ही ना कंपाइल कर लेते हैं इसको, बोलते चलो बोलते चलो। वन रुपी को एक मिनट के लिए साइड कर देते हैं, एक रुपए के नोट को। दो रुपए का नोट, अगला बोलो। पांच रुपए का नोट, अगला बोलो। दस रुपए का नोट, अगला बोलो। बीस रुपए का नोट, नेक्स्ट। अबे बोलते चलो, भिखमंगे हो क्या, कभी देखे नहीं पैसे? हाँ, पचास रुपए, हाँ, सौ रुपए, दो सौ, पांच सौ, नेक्स्ट, हजार भी है, हजार कौन बंद कर गया? Current government, Isha mind your language, ठीक है, current government, never use the term of, do not associate any leader with government, ठीक है, याद है ना वो मिस्टर एंड मिस श्रीमती और वो वाली बातें। उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं जिसकी प्रक्रिया से पुराने पाँच सौ के नोट और हजार के नोट बंद हुए? डीमोनेटाइजेशन। कब हुआ था? साल सोलह में, ठीक है, गोली मारो उसको। इधर तक ध्यान से देखना, अतिथि, हरनीत, प्रदन्या, सब लोग, ये जो पेपर नोट्स हैं जिसका, जिसका हमने पूरा ये चिट्ठा बनाया, सारे के सारे ये जो हैं, एक रुपये बेचारे को थोड़ा सा साइड कर देते हैं, लावारिस की तरह घूम रहा है, इसको साइड ही रहने देते हैं। ये जो है इसको इशू करता है आरबीआई, यानी कि आरबीआई के पास इसकी प्रिंटिंग पावर है, प्रिंटिंग पावर। अब एक रुपए का जो नोट है, नोट वन रुपए का नोट, नोट तो प्रिंट ही होगा, इसकी जो प्रिंटिंग पावर है प्लस सारे के सारे सिक्के, कॉइन्स। चलो अब मुझे कॉइन्स की कंपाइलेशन दो, कौन कौन से सिक्के, जल्दी बोलो। सबसे पहले देखो, बंद नहीं हुआ है, मैंने बताया था फिफ्टी पैसे का सिक्का लगता है हमें सर्कुलेशन में नहीं है इस वजह से, ठीक है, बंद नहीं हुआ है, फिफ्टी पैसे का सिक्का। उसके बाद अगला वन रुपी, अगला टू होता है हमारे यहाँ, टू होता है अरनीत, दो रुपये का भी आता है हमारे यहाँ, ठीक है। हाँ प्रधन्या मुझे पता है, आप तो बधाई दो कि वो लिख रही है बेचारी, एक रुपये दो रुपये, ठीक। नेक्स्ट पाँच, फिर टेन, फिर, फिर नहीं, डेढ़ सौ का है, पेंडिंग है थोड़ा सा भी, ठीक है। अब ये जो सिक्का है, ये जो सिक्के हैं सारे के सारे, प्लस वन रुपी का नोट, ध्यान से देखना, I am using yellow colour, मैं येलो कलर एक बार के लिए यूज कर रहा हूं। एक तो ये प्लस ये सारे के सारे सिक्के। सिक्कों के लिए दोस्तों एक टर्म यूज होती है, सिक्के प्रिंट नहीं होते, सिक्के, सिक्कों की मिंटिंग होती है, मिंटिंग, ठीक है। इनको इशू करने वाली, सॉरी, मतलब ये एक रुपए के नोट को प्रिंटिंग की पावर और सारे के सारे कॉइन्स की मिंटिंग की पावर, ये होती है पावर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास, under which ministry, finance ministry. अब एक रुपए के नोट पर किसके सिग्नेचर होते हैं? Finance secretary. और सारे के सारे पेपर नोट्स पर किसके सिग्नेचर होते हैं?
आरबीआई के गवर्नर के। इतनी बात सबको क्लियर हो गई आज हमेशा के लिए, कुछ कुछ नया जानने को मिला हरनीत, कुछ कंसेप्ट्स क्लियर हुए, ठीक है। देख रहे हो आप सिक्कों को कितना लाइटली ले रहे थे, पैसों की कभी कदर नहीं करी हरनीत तुमने, देखो तुमने सिर्फ उड़ाए हैं पैसे, ऐसा सोच के चलना होता है, ठीक है। तो सिग्नोरेज क्या होता है? सिग्नोरेज जो कि आरबीआई अर्न करता है थ्रू प्रिंटिंग करेंसी नोट्स। अब समझ गए कि यहां पर कॉइन के बारे में जिक्र क्यों नहीं है प्रधन्य, हरनीत, अतिथि, क्योंकि कॉइन की पावर है ही नहीं मिंट करने की आरबीआई के पास। ये पावर किसके पास है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास। और जबकि मैंने सिग्नोरेज आपको टर्म किसके लिए बताई है, किसका प्रॉफिट है, सरकार का कि आरबीआई का? आरबीआई का। तो इसलिए कॉइन की डिबेट को हम यहां से खत्म करते हैं, वापस आते हैं अपने मुद्दे पर। Seigniorage earned by RBI through printing currency notes, ये एक मेजर सोर्स ऑफ प्रॉफिट या सरप्लस होता है आरबीआई के लिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए। इस सिग्नोरेज का कुछ पार्ट आरबीआई रिटेन करता है, बाकी पूरा का अपने खर्चों के लिए, अपने स्टाफ के लिए, सैलरी वगैरह के लिए वो, और बाकी पूरा का पूरा ट्रांसफर कर देता है सरकार को। अब वो कितना पार्ट होगा क्या होगा ये डिपेंड करता है कि देश में महंगाई कितनी आ रही है, आरबीआई को जो मेटल है कॉइन्स की मिंटिंग के लिए वो कितना महंगा पड़ रहा है, जो पेपर है वो कि क्या उसकी कॉस्ट चल रही है, ठीक है, ये सब चीज़ों के लिए। ओके, अब एक बार के लिए ना हम सिग्नोरेज को ज़रा कैलकुलेट कर लेते हैं एक बारी ज़रा। अगर करेंसी नोट्स के लिए तीन रुपये पचास पैसे की लागत आती है आरबीआई को, तो एक बार के लिए हम इसको ज़रा देखते हैं कि सिग्नोरेज अगर दो हज़ार रुपये के नोट पे सिग्नोरेज अगर आरबीआई का प्रॉफिट अगर हमें देखना है, या फिर कुछ वो रख लेगा सरकार को ट्रांसफर कर देगा, लेकिन पहली बार आरबीआई के पास कितना बचेगा, तो चलो देखते हैं। मैं कैलकुलेटर ओपन कर रहा हूं आपके सामने और ये रहा, ठीक है। पहले ये देख लो, दो हज़ार रुपये लिखा हुआ है ना यहाँ पर फेस वैल्यू, तो चलो टू थाउजेंड रुपीज़। इसमें से माइनस करना है मुझे, माइनस प्रोडक्शन कॉस्ट को, जो कि है तीन रुपये पचास पैसे, माइनस थ्री पॉइंट फाइव जीरो। ये क्या निकल कर आया, one nine nine six point five. ये क्या है, अभी दो हजार रुपए के नोट पर आरबीआई को ये क्या प्राप्त होता है, आप इसको क्या कहोगे, सिग्नोरेज, ठीक है। क्या ये पूरा रख लेता है आरबीआई क्या? नहीं, लेकिन कुछ पार्ट रखता है, लेकिन फिर भी क्यों रखता है? फंक्शंस के लिए, अपने खर्चों के लिए, ठीक है। तो दो हजार रुपए के नोट को, एक नोट को प्रोड्यूस करने पर आरबीआई को कितना सिग्नोरेज प्राप्त होता है टोटल, बाद में मतलब सरकार को ट्रांसफर कर देगा उससे पहले, लेकिन जो टोटल उसके हाथ में आया वो कितना है, one nine nine six point five. आपके सामने मैंने प्रूव करके दिखा दिया लाइव।
1996.5 रुपीज़ का सीनियरेज प्राप्त होता है। इसमें से कुछ अमाउंट जो भी इनका डिसाइडेड होता है फिफ्टी सिक्सटी परसेंट, उतना डिटेल में हमें जाने की जरूरत नहीं है। आरबीआई ग्रेड बी के पेपर की तैयारी नहीं कर रहे हैं हम लोग, यहाँ पर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं। We should be a jack of all trades, master of none. किसी भी सब्जेक्ट के अंदर पीएचडी नहीं करनी है, थोड़ा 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 सबके बारे में जानना है बस, ठीक है। इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही। कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया, इंट्रोडक्शन थोड़ा सा वास्ट हो गया लेकिन ज़रूरी था, ठीक है। Thank you very much for discussion.